कलपना कीजिए एक ऐसे देश की जहां हर 20 से 30 किलोमेटर बाद एक दूसरा देश शुरू हो जाता है। आपको ट्रेवल करने के लिए हमेशा अपनी जेव में पासपोर्ट रखना पड़ता है और एक देश से दूसरी देश में जाने के लिए वीजा वनमाना पड़ता है। जी हाँ ठीक ऐसे होने जा रहा था जब भारत देश आजाद हुआ। पानसो बासट छोटे छोटे राज्ये अपने आप में एक देश बन जाते। उसी समय पर एक लोह पुरुष ने पावर ऑफ यूनिटी को समझा और लोगों को इकठा किया। जी हाँ भारत के लोह पुरुष सर्दार वल्लबाई पटेल ने पावर ऑफ यूनिटी को सिद्ध कर के दिखाये। सरदार बल्लबाई पटेल जी के जीवन के सिध्धान्तों से हम ऐसा क्या सीख सकते हैं जिससे हम अपने बिजनस में, अपने प्रोफेशन में, अपनी सोशल लाइफ में और अपनी परसन लाइफ में बहुत अधी ग्रो कर सकें नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी, बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर, और मोटिविशनल स्पिकर चोटे-चोटे कस्बों से किसानों को जोड़ा और एक बहुत बड़ा महा अंदोलन तयार किया, जिससे भारत को आजादी प्राप्त करने में बहुत अधिक साहता मिली अगर आप भी अपने बिजनस को एक बहुत बड़ा आकार देना चाहते हैं, बहुत बड़ा माइल्स्टोन क्रियेट करना चाहते हैं, तो आप लेवल ओफ मार्जन पर नहीं, नमबर ओफ क्लाइंट्स पर काम करें, जितने ज़्यादा ग्रहक आपकी कंपनी, आपके प्रो हो पाएं, इसलिए उनकी गिंती सबसे महंगे बैरिस्टर में से की जाती थी, इसलिए काम ऐसे करें, कि आप लोगों के लिए प्रेर्णा के स्रोत बने, मैं आपको कुछ ऐसे उधारन बताता हूं, जिनसे आपको पता लगेगा, इन लोगों ने लोगों के लिए काम किया, इसकी वज़र से ये माइल स्टोन बन गए, मैं आपसे पुछता हूं कि क्या टैक्सियां पहले नहीं थी, येस, टैक्सी पहले से थी, लेकिन ओला कैब ने एक ऐसा माइल स्टोन क्रेट किया, कि टैक्सी सर्विसिस को आम आदमे तक पहुचाया, इसकी वज़र से एक बहु जूलर्स के शोरूम पहले नहीं थे, जी हाँ, पहले से थे, लेकिन माइ आभूशन ने एक बहुत बड़ा माइल स्टोन क्रेट किया, जूलर्स को एक ऐसा प्लेटफर्म दिया, जहां वो अपने प्रोड़क्ट को बेच सकते हैं, और कंजूमर को जूलरी इंडस्ट्री मे प्राइस कॉम्पिटिशन के साथ क्वैलिटी कॉम्पिटिशन को चेक करके प्रोड़क्ट खरीदने में सक्षम बनाया, तो फ्रेंड्स जो माइल स्टोन क्रेट करते हैं, उन्हीं को लोग यूगो यूगो तक याद रखते हैं, इतिहास वही लोग रसते हैं, जो दुनिय बड़ा सपना है, if you can dream, then dream big, and if you can dream big, then dream bigger, and if you can dream bigger, then dream biggest, और मैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में, अपनी कविताहों में भी कहता हूँ, कि लक्ष उचा साध लोगे, तो तीर उचा जाएगा, और काम ना छोटी करोगे, तो हाथ कुछ ना आए, don't focus on a single work, focus to create a biggest platform, where large number of people can work with you, break your own records, आप अपने records को खुद तोडें, क्योंकि यदि आप अपने records को खुद नहीं तोडेंगे, तो कोई दूसरा इवक्तिया आपके records को तोड़ देगा, इस बात को हमारे भारत देश ने भी सिद्ध कर दिखाया, USA का Statue of Liberty, जो अपने आप में USA के लिए एक record था, उ और अब ये record भारत ने तोड़ दिया, पूरे विश्व की सबसे उची प्रतिमा जिसकी हाइट है 182 मेटर्स, सरदार वनला भाई पतेल जी की ये प्रतिमा पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन करेगी और सबी record को तोड़ कर सबसे उची प्रतिमा बन जाएगी, A Statue of Unity तो आईए हम सब मिलकर भारत की इस लहो पुरुष को एक श्रद्धांज ली दें और इस वीडियो को हैसे ग्रूप में जरूर शेर करें जिससे वीडियो पूरे विश्व तक पहुँच सकें और वो लोग जान सकें कि भारत ने बनाया है एक नया विश्व record और हम लोग ग पूरे विश्व में रोशन हो मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी आपके सुनारे बविश्चे की कामना करता हूं जै हिंद जै भारत सब की पसंद का गहना उनकी पसंद दीदा दूकान से अब आपके विश्वस्नी जूलर आपके मोबाल में डाउनलोड करें आप मयाबूशन अपकी वाली